Welcome to S P H online classes. मैं हूं SATISH KUMAR PRABHAKAR from civil department. आज का जो लेक्चर है हमारा वो COMPETITIVE EXAMS में बहुत महत्वपूर्ण इम्पोर्टेंस रखता है। हर CIVIL ENGINEERING एग्ज़ाम में जो भी वन डे एग्ज़ाम होता है CIVIL ENGINEERING का, कम से कम एक दो नंबर के ज़रूर क्वेश्चन पुटअप हो जाते हैं उससे। निर्माण सामग्री का भार, निर्माण सामग्री का भार, weights of building material. जो भी building material में हमारा सामान यूज होता है, मटेरियल यूज होता है, उसका वेट कितना है वो हम आप इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे। ये पह-, इस टॉपिक का पहला लेक्चर है जो कि भवानी पत्थर तथा उत्पाद, stones and stone product पे डिपेंड कर रहा है। इससे रिलेटेड और टॉपिक आएगा वो लेक्चर बाय लेक्चर हम बताते चलेंगे। तो आज का लेक्चर ये है stone and stone product. चलिए इस पे देखते हैं। पहला हमारा ग्रेनाइट। ग्रेनाइट जो कि हमारा आग्नेय चट्टानों से उत्पन्न होती है, उसका वेट है हमारा 2640 से 2800 केजी पर क्यूमेक, मतलब एक मीटर क्यूब में हमारा उसका वेट इतना आएगा। ठीक है। दूसरा हमारा संगमरमर है, इसका वेट हमारा 2560 से लेकर 2720। ये हमारा किस चट्टानों से निकला हुआ है, मेटामॉर्फिक रॉक से। तीसरा हमारा है चूना पत्थर, लाइमस्टोन, इसका वेट हमारा 2400 से 2640 केजी पर क्यूमेक है, केजी पर मीटर क्यूब, जो कि हमारे सेडिमेंट्री रॉक से ये पत्थर निकाले जाते हैं। चौथा जो पॉइंट हमारा बलुआ पत्थर, सैंडस्टोन, जिसका वेट है 2240 से 2400 केजी पर मीटर क्यूब। ठीक है। सैंडस्टोन जो हमारा सेडिमेंट्री रॉक से उत्पन्न किया जाता है। पांचवा हमारा सैल है। सैल का वेट होता है 2300 से 2500 के बीच में रेंज होता है। ये एक मीटर क्यूब में इसका वेट इतना होता है। ये भी हमारे सेडिमेंट्री रॉक से उत्पन्न होता है।
आगे हमारा स्लेट है। स्लेट का जो वेट होता है वो स्लेट स्टोन का जो वेट होता है अट्ठाईस सौ के जी पर मीटर क्यूब होता है। ये हमारा मेटामॉर्फिक रॉक होता है जिससे हम इस पत्थर को प्राप्त करते हैं। अगला है हमारा बेसाल्ट। बेसाल्ट का जो वेट होता है हमारा वो अट्ठाईस सौ पचास से उनतीस सौ साठ के बीच होता है मीटर की पर केजी पर मीटर क्यूब या केजी पर क्यूमेक। अगला हमारा नाइस है, ठीक है, नीस है, जो कि हमारा क्या चौबीस सौ से छब्बीस सौ नब्बे इसका वेट होता है केजी पर क्यूमेक। ये हमारा मेटामॉर्फिक रॉक होता है। ये बेसाल्ट का जो हमारा अग्नियस रॉक से हमारा उत्पन्न होता है, अग्नेय चट्टाने से हमारा उत्पन्न होता है। अगला हमारा जिप्सम है। जिप्सम का हमारा वेट होता है वो बाईस सौ चालीस से चौबीस सौ के जी पर क्यूमेक होता है। ठीक है, जिप्सम हमारा सेडिमेंट्री रॉक से उत्पन्न होता है। अगला हमारा है सूखा रूबेल। सूखा रूबल, ड्राई रूबल, इसका वेट हमारा होता है बीस सौ अस्सी दो हज़ार अस्सी होता है केजी पर क्यूमेक। ठीक है, अगला हमारा क्या है, चौक है। चौक का हमारा जो वेट होता है सोलह सौ से नब्बे सौ बीस के जी पर क्यूमेक होता है, जो कि हमारा सेडिमेंट्री रॉक से हमारा उत्पन्न होता है। अगला हमारा है काला सीसा, जिसे ग्रेफाइट भी कहते हैं, हम लोग ग्रेफाइट के नाम से जानते हैं इसको। इसका वेट होता है छब्बीस सौ नब्बे से अट्ठाईस सौ के जी पर क्यूमेक होता है, जो कि हमारा इग्नियस एंड मेटामॉर्फिक रॉक से उत्पन्न होता है।
अगला हमारा है झामा पत्थर, प्यूमिक स्टोन। ये इसका वेट होता है हमारा 800 से 1120 केजी होता है। ठीक है, ये हमारे इग्नियस रॉक से उत्पन्न होता है। अगला हमारा ग्रेवल है, ग्रेवल लूज, इसका जो वेट होता है 1600 से 1800 केजी पर क्यूबिक होता है। ये हमें सेडिमेंट्री रॉक से प्राप्त होते हैं। सिंगल बजर या सिंगर, इसका जो वेट होता है 1600 से 2080 केजी पर क्यूबिक होता है, जो कि हमारे सेडिमेंट्री रॉक से उत्पन्न होता है। कंकर, कंकर का जो वेट होता है 1360 से 1470 केजी पर क्यूबिक होता है, जो कि हमारे सेडिमेंट्री रॉक से भी मिलता है। पत्थर की गिट्टी स्टोन ब्लास्ट, स्टोन ब्लास्ट का जो हमारा वेट होता है 1800 से 1920 केजी पर क्यूबिक होता है, जो कि हमारा इग्नियस रॉक और सेडिमेंट्री रॉक दोनों से हमें प्राप्त किया जाता है स्टोन ब्लास्ट। अगला हमारा जो सैंड है, ठीक है, सैंड हमारे चार टाइप के होते हैं। एक ड्राई सैंड होता है गड्ढे का, जिसका वेट होता है 1540 से 1600 केजी पर क्यूबिक। दूसरा होता है सैंड वेट, गीला सैंड, जिसका वेट होता है 1760 से 2000 केजी पर क्यूबिक। नदी का सूखा सैंड 1840 केजी पर क्यूबिक। नदी का गीला सैंड 1760 से 2000 केजी पर क्यूबिक। ये हमारे जो सेडिमेंट्री रॉक से सैंड उत्पन्न हुआ होता है। तो ये क्वेश्चन हमारे बहुत इंपॉर्टेंट है, हर एग्जाम में कम से कम एक नंबर में इससे पूछ लेता है। ये हमारा निर्माण सामग्री भार का पहला लेक्चर था, जो कि हमारा स्टोन एंड stone product पे डिपेंड कर रहा था। अब इसका दूसरा लेक्चर हम दूसरे वीडियो में बनाएंगे। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, सीखते रहिए। धन्यवाद।